कमजोर उत्पादन संभावनाओं और बाजार में स्टॉक की कमी के कारण हल्दी की कीमतों में तेजी देखने को मिल रही है। दरअसल निर्यात अवसरों में बढ़ोतरी की उम्मीद से भी बाजार को सपोर्ट मिलता दिखाई दिया है। हालांकि धीमी खरीदारी गतिविधियों के कारण तेजी की संभावना सीमित मानी जा रही है, क्योंकि व्यापारियों को जनवरी 2024 में नई फसलों की शुरुआत से पहले स्टॉक जारी होने की उम्मीद है। साथ ही अभी तक फसल की स्थिति संतोषजनक बनी हुई है। जनवरी से मार्च के दौरान फसल तैयार होने की उम्मीद है। खरीद गतिविधि के मौजूदा स्तर, घटती सप्लाई के चलते फिलहाल कीमतों के स्थिर बने रहने का अनुमान है। विकसित और उभरते दोनों देशों में हल्दी की बढ़ती मांग के कारण निर्यात में 25 परसेंट की वृद्धि हुई है। हालांकि हल्दी की बुआई में 20 से 25 परसेंट की गिरावट विशेष रूप से महाराष्ट्र, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना जैसे क्षेत्रों में किसानों के रुझान में कमी आने के चलते देखने को मिली है। नवंबर 2023 में हल्दी निर्यात अक्टूबर की तुलना में 15.34 परसेंट और नवंबर 2022 की तुलना में 30.78 परसेंट गिर गया। नवंबर 2023 में आयात अक्टूबर की तुलना में 48.82 परसेंट और नवंबर 2022 की तुलना में 12.99 परसेंट गिर गया था। तकनीकी तौर पर देखा जाए तो फिलहाल बाजार में ताज़ा खरीदारी देखी जा रही है। ऐसे में बाजार जानकारों का मानना है कि हल्दी की कीमतों में फिलहाल बाजार में गिरावट की उम्मीद कम है, कीमतें ऊपरी स्तरों पर कारोबार करती दिखाई दे सकती है। Bureau report, Market Times TV.